नमस्कार साथियों तो आज हम लोग विविध के क्वेश्चंस को देखेंगे। विविध लगभग पूरा ही कवर करेंगे। तो चलिए पहले शुरू करते हैं। बीच बीच में जहाँ ज़रूरत होगी मैं और बातें बताते जाऊँगा। पहला देखते हैं कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे। तो भारत में जो प्रथम पुरुष है, हम लोग पहले उसको देखेंगे कि भारत में जो प्रथम पुरुष थे उनको देखेंगे और विविध के सारे क्वेश्चंस को देखेंगे। तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बैंटिक। अंतिम अंतिम जो गवर्नर जनरल थे, अंतिम गवर्नर जनरल तथा प्रथम वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग। अंतिम वायसराय तथा स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत का प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल ये थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देखिए, ऐसा करता हूँ कि डिटेल से बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो डिटेल से मैं अदर वीडियोस में बताता ही रहता हूँ। तो आज जो है ना, हम लोग बस काम की बातें करेंगे, इसको रिवीजन क्लास मानिए कि ये रिवीजन क्लास है। प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति जो थे वो थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। प्रथम उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके नाम पर शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, चौदह जनवरी को इनका जो है बाल दिवस के रूप में इनका जन्मदिन मनाया जाता है चौदह नवंबर को। और चौदह नवंबर को विश्व डायबिटीज़ दिवस भी है। नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे नरेंद्र मोदी, ठीक है ना। तो अभी जो है योजना आयोग का नाम बदल के नीति आयोग रखा गया था, तो प्रथम इसके जो अध्यक्ष थे वो थे नरेंद्र मोदी। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगढ़िया। भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल से त्यागपत्र देने वाले प्रथम मंत्री ये थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ठीक है। मतलब जवाहरलाल नेहरू ने अलग-अलग विचार के लोगों को भी अपने यहाँ स्थान दिया था, तो उसी में श्यामा प्रसाद मुखर्जी को भी मंत्रालय दिया था। प्रथम चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर, जीवी मावलंकर के नाम से इनको जाना जाता है। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे श्री एम अनंत शयनम अयंगर। प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल जे कानिया, यानी एच जे कानिया प्रथम मुख्य न्यायाधीश। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरो बदरुद्दीन दी तैयब जी। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय थे रविन्द्रनाथ टैगोर, 1913 में इनको नोबेल प्राइज मिला था। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम विदेशी नागरिक थे खान अब्दुल गफ्फार खान। नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय वैज्ञानिक थे सी वी रमन, इनको भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। चलिए, आगे देखते हैं। रमन मैग्सेसे अवार्ड विजेता प्रथम भारतीय ये थे आचार्य विनोबा भावे। भारत प्रथम भारतीय गोल्ड, गोल्डन ग्लोब अवार्ड के प्रथम भारतीय विजेता। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जो है ना, वो फ़िल्म से संबंधित चीज़ों में दिया जाता है, तो ये म्यूज़िक में मिला था ए आर रहमान को। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता थे जी शंकर कुरूप। प्रथम भारतीय वायुसेनाध्यक्ष ये थे air marshal Subrat Mukherjee. Air marshal Subroto Mukherjee प्रथम वायुसेना अध्यक्ष। प्रथम जल सेनाध्यक्ष थे field marshal J M Cariappa. प्रथम field marshal J M Cariappa. प्रथम भारतीय नौसेना अध्यक्ष थे एडमिरल रामदास कटारी। प्रथम फील्ड मार्शल थे जनरल मनेकशा, ठीक है ना, लंबी नाक वाले, जिन्होंने बांग्लादेश मुक्ति में काफ़ी अहम रोल अदा किया था। इंग्लिश चैनल पार करने वाला प्रथम भारतीय ये थे मिहिर सेन। अंतरिक्ष में पहुँचने वाला प्रथम भारतीय ये थे राकेश शर्मा। ब्रिटिश सांसद का सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय ये थे Dada Bhai Naoroji, great old man of India के नाम से इनको जानते हैं। लगातार दो बार ओलंपिक में पदक प्राप्त करता ये थे सुशील कुमार, ठीक है ना। कुश्ती 2008 और 2012 में इनको एक बार कांस्य मिला, दूसरी बार रजत मिला। अब मुझे ये बताइए कि सुशील कुमार आजकल कहाँ हैं, ठीक है ना। एक कांड में वो फंस चुके हैं, हत्या का कांड है, खैर जाने दीजिए। ओलंपिक में व्यक्तिगत वैयक्तिक स्पर्धा में भारत के लिए स्वर्ण पदक विजेता ये थे अभिनव बिंद्रा। 10 मीटर एयर राइफल में 2008 में इनको स्वर्ण पदक मिला था। भारत में प्रिंटिंग प्रेस प्रथम समाचार पत्र प्रारंभ करने वाला प्रथम व्यक्ति ये थे जेम्स अगस्टस हिक्की। भारत आने वाले प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति ये थे ड्वाइट डी आइजनहावर, उन्नीस सौ उनसठ में आए थे ये। भारत आने वाले प्रथम ब्रिटिश प्रधानमंत्री ये थे हेराल्ड मैकमिलन। भारत आने वाले प्रथम रूसी प्रधानमंत्री ये थे निकोलाई ए बलगारिन। प्रथम शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इन्हीं का जो जन्मदिन होता है 11 नवंबर को, उस दिन मनाया जाता है शिक्षा दिवस। शिक्षा दिवस मौलाना अबुल कलाम जी के जन्मदिन पे मनाया जाता है, जो होता है 11 नवंबर को। शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को, जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्मदिन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम भारतीय पायलट थे तो ये थे जे आर डी टाटा। भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री ये थे फाहियान। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज ये था विलियम हॉकिंस।
ये देखते हैं, गोखले माई पॉलिटिकल गुरु नामक पुस्तक महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई है। गोपाल कृष्ण गोखले जो हैं, इनको जो है महात्मा गांधी जी का राजनीतिक गुरु माना जाता था। तो किताब लिखी है गोखले माई पॉलिटिकल गुरु, ये किसने लिखी है? तो महात्मा गांधी ने लिखी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, इसको मैंने रिवीजन के ख्याल से इसको तैयार किया है, तो अदर चीज़ें मैं बहुत कम बोलूँगा। इस वीडियो को दो से तीन बार ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष चुने गए प्रथम भारतीय न्यायाधीश, तो ये थे डॉक्टर नागेंद्र सिंह। हाल फिलहाल की घटना है। एक दिवसीय क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले प्रथम भारतीय, तो ये हैं सचिन तेंदुलकर। राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाले प्रथम व्यक्ति, तो ये थे हसरत मोहानी। नाम एकदम ध्यान रखिए कि राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाले प्रथम व्यक्ति, तो ये थे हसरत मोहानी। प्रथम उप प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब देखेंगे भारत में प्रथम महिला, प्रथम महिला राष्ट्रपति ये थे प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये थे इंदिरा गांधी। ये सब भारत की बात हो रही है। प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष ये थी मीरा कुमार, और ये दलित, प्रथम दलित महिला लोकसभा अध्यक्ष भी होंगी मीरा कुमार ही, जगजीवन राम की बेटी हैं ये। प्रथम महिला राज्यसभा उपसभापति ये हैं वायलेट हरि अल्वा। प्रथम महिला राज्यपाल ये हैं सरोजिनी नायडू, जो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल रही हैं। यूपीएससी की प्रथम महिला अध्यक्ष ये रही हैं रोजे मिलेनियम मैथ्यू। प्रथम महिला शासिका ये थी रजिया सुल्तान। प्रथम महिला मुख्यमंत्री ये थी सुचेता कृपलानी, उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही हैं। अब यहाँ देखिए कि प्रथम महिला राज्यपाल भी जो रही हैं वो रही हैं महिला उत्तर प्रदेश में ही। अब प्रथम महिला मुख्यमंत्री भी रही हैं सुचेता कृपलानी, उत्तर प्रदेश में ही। प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री ये रही हैं राजकुमारी अमृत कौर। प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष तो ये थी एनी बेसेंट। संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रथम भारतीय महिला राजदूत तो ये रही है विजय लक्ष्मी पंडित। एकमात्र राजदूत और महिला राजदूत भारतीय रही है विजय विजय लक्ष्मी पंडित। सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला अध्यक्ष न्यायाधीश ये रही है फातिमा बीवी। सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश ये रही है फातिमा बीवी। उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश तो ये थी लीला सेठ, हिमाचल प्रदेश की।
प्रथम महिला आईएएस ये अन्ना जॉर्ज। हाल फ़िलहाल इनका डेथ हुआ तो ये काफ़ी चर्चा में रहा था ये मामला अन्ना जॉर्ज का। प्रथम महिला आईपीएस ये हैं किरण बेदी। नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय महिला तो ये थी मदर टेरेसा। ये दरअसल अल्बानिया में इनका जन्म हुआ था, लेकिन ये कर्म से हमेशा भारतीय थी और भारतीय हो गई थी। मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला ये थी रीता फारिया पावेल। माउंट एवरेस्ट पर पहुँचने वाली प्रथम महिला ये थी बछेंद्री पाल। दो बार एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाली प्रथम महिला ये थी संतोष यादव। रिजर्व बैंक की प्रथम डिप्टी गवर्नर ये हैं के जे उदेशी। इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला ये आरती साहा। मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम भारतीय महिला सुष्मिता सेन। चलिए थोड़ा सा कई बार टेक्निकली हो जाता है ऊंच नीच, है ना, मैं अच्छे से करा दूँगा इसको, जितना बार रिवाइज करिएगा उतना अच्छा है। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला ये थी आशापूर्णा देवी। ओलंपिक में पदक प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला ये थी कर्णम मल्लेश्वरी। भारोत्तोलन में मिला था इसको कांस्य पदक। अभी हाल फिलहाल दिल्ली सरकार ने एक खेल के लिए कुछ यूनिवर्सिटी या कॉलेज जैसा कुछ बनाया है, आ, मैंने पेपर में देखा है, ठीक से मुझे ध्यान नहीं है। तो कर्णम मल्लेश्वरी को ना वहाँ पर एक महत्वपूर्ण पद दिया है, तो ये वाला मसला जो है हम लोग करंट में देख लेंगे। अभी के लिए आगे चलते हैं। अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला तो ये थे एन लम्सडेन, हॉकी में 1961 की बात है ये। एम एन लम्सडेन अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला। अर्जुन एवं राजीव गांधी खेल रत्न दोनों प्राप्त करने वाली प्रथम महिला ये थे Kunjarani Devi, grand old lady के नाम से भी इसको जानते हैं। ओलंपिक में महिला कुश्ती में कांस्य पदक विजेता ये थी साक्षी मलिक, साक्षी 2016 रियो ओलंपिक में। ओलंपिक मुक्केबाजी, ओलंपिक में मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला ये थी मैरी कॉम 2012 लंदन ओलंपिक में। ओलंपिक की जिम्नास्टिक प्रतिस्पर्धा के लिए क्वालिफाई करने वाली प्रथम महिला ये है दीपा कर्माकर। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की सदस्य बनने वाली प्रथम भारतीय महिला यह है नीता अंबानी, है ना, उद्योगपति की पत्नी है। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला तो यह है कल्पना चावला। अंटार्कटिका पहुँचने वाली प्रथम भारतीय महिला थी मेहर मूसा। दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम भारतीय महिला ये थी रीना कौशल धर्मसक्टू।
प्रथम महिला स्नातक ये थी कादम्बनी गांगुली एवं चंद्रमुखी बासु अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। प्रथम महिला स्नातक ऑनर्स ये है कामनी राय। सात प्रमुख सागर तैरकर पार करने वाली प्रथम महिला ये थी बुला चौधरी। साहित्य अकादमी पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला ये थी अमृता प्रीतम। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष ये थी जयंती पटनायक। चलिए एक एक्स्ट्रा जानकारी को भी इसमें हम देख लेते हैं। एक बुक है कारगिल टर्निंग द टाइड नामक पुस्तक लेफ्टिनेंट जनरल मोहिंदर पुरी द्वारा लिखित है। ये एक्स्ट्रा जानकारी है। हम लोग हर पेज पे इस बुक में बहुत अच्छी खासियत है कि NCERT सार संग्रह में ये चीज़ें दी हुई रहती है। चलिए आगे देखते हैं। प्रथम महिला दूरदर्शन समाचार वाचक ये थी प्रतिमा पुरी। भारतीय सिनेमा की प्रथम अभिनेत्री ये थी देविका रानी रोडिक। ओलंपिक में रजत जीतने वाली प्रथम महिला ये थी पीवी संधू बैडमिंटन में। प्रथम महिला मेयर ये थी तारा चेरियन, चेन्नई की रही हैं मेयर। राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली प्रथम अभिनेत्री ये थी नरगिस दत्त। प्रथम महिला निर्वाचन आयुक्त ये है वी एस रमा देवी। ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला ये थी भानु अथैया। आगे देखते हैं, अभी महिला पढ़ी है हम लोग, तो जो महिला जो भारत से खास करके संबंधित है तो उसको पूरा ही हम लोग देख लेंगे यहाँ पे। वायुसेना में प्रथम महिला पायलट ये थी हरिता कौर देवल। प्रथम महिला विदेश मंत्री ये थी सुषमा स्वराज, डेथ हो गई इनकी किडनी फेलियर से। स्टेट बैंक की प्रबंध निदेशक ये थी अरुंधति भट्टाचार्य। वायुसेना की प्रथम महिला लड़ाकू विमान पायलट ये थी अवनी चतुर्वेदी, भावना कंठ और मोहना सिंह, ये तीनों ही हैं, हाल फिलहाल ही बनी है, तो ये इन तीनों का नाम जो है वो रहना चाहिए। भावना कंठ दरभंगा से ही है और मुझे उम्मीद है कि नवीन कंठ की कोई ना कोई रिलेशन में है। नवीन कंठ मेरा फ्रेंड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाबार्ड की प्रथम महिला अध्यक्ष ये हैं रंजना कुमार। प्रथम महिला विदेश सचिव ये थी चोकला अय्यर। प्रथम महिला लेफ्टिनेंट जनरल ये थी पुनीता अरोड़ा। प्रथम महिला एयर वाइस मार्शल ये हैं पद्मावती बंदोपाध्याय। प्रथम महिला chairperson of the Indian Airlines ये रही हैं सुषमा चावला। चलिए अब देखते हैं विश्व में प्रथम पुरुष।
एवरेस्ट पर, एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति ये था शेरपा तेंजिंग भारत तथा सर एडमंड हिलरी न्यूजीलैंड। तो ये खास है, ये देख लीजिएगा इसका। प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक ये था डेनिस टीटो। उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति ये था रॉबर्ट पियरे अमेरिका का। दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति ये था रोआल्ड एमंडसन नॉर्वे का। वायुयान से पहली सफल उड़ान भरने वाला व्यक्ति ये थे Wright Wright brothers, Wilbur Wright और विल्बर राइट। चीन पहुँचने वाला प्रथम यूरोपियन तो ये था मार्को पोलो। चीन पहुँचने वाला प्रथम यूरोपियन था मार्को पोलो। पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति ये था एग्नेजीमेंडेर, एनेग्जीमेंडेर, एनेग्जीमेंडेर पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति। सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति ये था यूचिरो मिउरा जापान। चाँद पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति ये था नील आर्मस्ट्रॉन्ग यूएसए का। अंतरिक्ष में पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति ये था यूरी गागरिन रूस का। अंतरिक्ष में तैरने चलने वाला प्रथम व्यक्ति ये था एलेक्सी लेनोव रूस का। सात बार अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री ये था जेरी रॉस। दो बार अंतरिक्ष यात्रा करने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री ये था चार्ल्स सिमोनिए। ब्रह्मांड के विस्तार की जानकारी देने वाला प्रथम व्यक्ति ये था एडविन पावेल हबल। इसी के नाम पे हबल टेलीस्कोप है। चलिए एक खास देख लेते हैं कि सबसे नीचे की लाइन अभी पढ़ लेते हैं कि मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद एवं बौद्ध भिक्षु नागसेन के मध्य संवाद है। चलिए अभी हम लोग विश्व में प्रथम पुरुष पर ही चल रहे हैं। सूर्य के चारों ओर ग्रहों के घूमने तथा पृथ्वी की चाल के विषय में जानकारी देने वाला प्रथम व्यक्ति ये था Nicolaus Copernicus. Wimbledon Wimbledon trophy जीतने वाला प्रथम अश्वेत व्यक्ति ये था आर्थर एस। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम यूरोपवासी ये था सिकंदर। चीन के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर सन यात सेन। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति ये थे जॉर्ज वाशिंगटन। दोनों ध्रुव पर जाने वाला प्रथम व्यक्ति ये था रॉबर्ट स्वान। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम विकलांग ये था टॉम हिटकर। बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति ये था पीटर हेबलर। सबसे कम उम्र का अंतरिक्ष यात्री ये था ग्रेमन स्तेपनावोइच तीतोव।
गुब्बारे से अंटार्कटिका महासागर पार करने वाला प्रथम व्यक्ति ये था रिचर्ड रिचर्ड ब्रांसन। अंतरिक्ष यान सर्वाधिक ऊंचाई से छलांग लगाने वाला स्काई ड्राइवर तो ये था फेलिक्स बामगार्टनर, उनचालीस किलोमीटर ऊपर से इसने छलांग लगाई थी। अंतरिक्ष दुर्घटना का प्रथम शिकार अंतरिक्ष यात्री ये था व्लादिमीर कोमारोव। साहित्य संगीत के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति ये थे बॉब डिलन। भौतिक विज्ञान के प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ये थे वाइट रॉन्जन, तो ये थे वाइट रॉन्जन। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी हम लोग और भी चीज़ों को देखते चलेंगे। रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ये थे Jacobson Henricus van't Hoff. Jacobus Henricus van't Hoff, इन जे एच वेंटहॉफ, इनको भी रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार मिला था सबसे पहले। चिकित्सा विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ये थे एमिल एडोल्फ वान बेहरिंग। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ये थे रैगनर रेगनर रैगनर फ्रिस एवं जन टिनवर्जन, 1969 में इनको मिला था। इसको अच्छे से देख लीजिए, रेगनर रैगनर फ्रिस एवं जॉन टिनवर्जन, इनको मिला था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। कब मिला था? 1969 में मिला था। अब देखते हैं विश्व में प्रथम महिला, ठीक है ना, विश्व में प्रथम महिला को हम लोग देखते हैं तो किसी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति तो ये थी मेरिया एस्टेला, अर्जेंटीना की, ठीक है, क्या नाम था इनका? मेरिया एस्टेला, कहाँ की थी? अर्जेंटीना की। किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये थी एस भंडारनायके, श्रीलंका की। किसी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये थी बेनजीर भुट्टो, पाकिस्तान की। आगे देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला सभापति ये थी विजया लक्ष्मी पंडित। इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये थी मार्गरेट थैचर। अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचने वाली प्रथम महिला ये थी कैरोलिन मिकलसन। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला ये थी जुनको तेवई, जापान की। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला ये थी वेलेंटीना तेरेस्कोवा, रूस की। प्रथम महिला डॉक्टर ये थी एलिजाबेथ ब्लैकवेल, अमेरिका की। गुटनिरपेक्ष आंदोलन की प्रथम महिला अध्यक्ष ये थी एस भंडारनायके। एस भंडारनायके जो थी वो श्रीलंका की थी। नोबेल पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला ये थी मैडम क्यूरी, हस्बैंड भी थे इनके, पियरे क्यूरी, मैडम क्यूरी। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला तो ये थे सिल मेट्स्ड।
आगे इसी तरह हम लोग देखें कि कनाडा की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये थी केम कैम्बेल। तुर्की की पहली महिला प्रधानमंत्री ये थी तांसु सिलर। इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली प्रथम महिला ये थी गेरट्रूड एडरली। अब हम लोग देखते हैं भारत में अन्य, ठीक है ना, पर भारत में प्रथम अन्य को सबको देखते हैं। जैसे प्रथम परमाणु रिएक्टर ये था अप्सरा। प्रथम परमाणु पनडुब्बी ये है आईएनएस चक्र। प्रथम पनडुब्बी जो है, प्रथम परमाणु पनडुब्बी है आईएनएस चक्र। प्रथम पनडुब्बी है आईएनएस कलवरी। उसी तरह देखते हैं कालिदास रचित अभिज्ञान शकुंतलम का अंग्रेजी में अनुवाद सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने किया था। एशियाटिक सोसाइटी से ये संबंधित थे, तो इसके बारे में भी हम लोग डिटेल से देख चुके हैं, फिर भी देखते रहेंगे, ठीक है ना, हम लोग और भी चीज़ें देखते रहेंगे। चलिए अब देखते हैं विश्व में प्रथम, ठीक है, एक बार इसको रिपीट कर लेते हैं वापस से, क्या जाता है अपना। जैसे प्रथम विमान वाहक पोत, प्रथम विमान वाहक पोत है आईएनएस विक्रांत। प्रथम मध्यम दूरी मिसाइल यह है अग्नि। प्रथम मिसाइल यह है पृथ्वी। प्रथम आणविक केंद्र यह है तारापुर। प्रथम समाचार पत्र यह है बंगाल गजट, जो 1780 से प्रकाशित होना शुरू हुआ। प्रथम विश्वविद्यालय यह था नालंदा विश्वविद्यालय। प्रथम दूरदर्शन ये था नई दिल्ली 1959 में। प्रथम मूक फिल्म ये था राजा हरिश्चंद्र, निर्माता थे दादा साहब फाल्के 1913 में। देखिए प्रथम विश्वविद्यालय वाला क्वेश्चन है ना, इसको मैं फिर एक बार सेपरेटली बताऊंगा, ठीक है, अभी तो इसको ध्यान नहीं देते हैं इसके ऊपर ज़्यादा। प्रथम बोलती फिल्म ये थी आलम आरा। प्रथम बोलती फिल्म जो थी ये थी आलम आरा। प्रथम टेक्निकल टेक्निकलर फिल्म ये थी झांसी की रानी। देश में प्रथम बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रसारण ये हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ बिरासी से। प्रथम थ्री डी फिल्म्स ये थी my dear कुट्टी चातन उन्नीस सौ चौरासी में। प्रथम प्रायोजित सीरियल ये था हम लोग उन्नीस सौ चौरासी में। प्रथम एशियाई खेल का आयोजन ये हुआ दिल्ली में उन्नीस सौ इक्यावन में। प्रथम खुला विश्वविद्यालय doctor B R Ambedkar open university Telangana. प्रथम हाई स्पीड ब्रॉडबैंड नेटवर्क की स्थापना हुई इडुक्की केरल में। अब देखेंगे विश्व में प्रथम, विश्व में प्रथम को देखेंगे वनों की कटाई पर प्रतिबंध लगाने वाला प्रथम देश तो यह है नॉर्वे। नॉर्वे ने अपने यहाँ वनों की कटाई पर जो है कंप्लीट प्रतिबंध लगा दिया है। बहुत अच्छा किया है, क्योंकि जंगल है तो हम हैं, और हम ख़त्म होना चाहेंगे तो जंगल काटेंगे सबसे पहले।
धातु के खनन पर प्रतिबंध लगाने वाला प्रथम देश तो यह है अल सल्वाडोर, ये इन्होंने बहुत अच्छा किया है। जीवाश्म ईंधन के प्रयोग को पूर्णतः प्रतिबंधित करने वाला देश यह है आयरलैंड, बहुत बढ़िया। पुस्तक मुद्रित करने वाला प्रथम देश ये था चीन। कागजी मुद्रा जारी करने वाला प्रथम देश ये भी है चीन। कागज का सर्वप्रथम कब हुआ तो वो हुआ था चीन में। सिविल सेवा प्रतियोगिता प्रारंभ करने वाला प्रथम देश तो यह है चीन। शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश यह है प्रसा। संविधान लिखने वाला प्रथम देश यह है संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए और आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है। सारे क्वेश्चंस को आज देखेंगे, किसी को छोड़ेंगे नहीं, मिसलेनियस पूरा खत्म कर डालेंगे। थोड़ा और बड़ा कर लें इसको। गुटनिरपेक्ष आंदोलन के प्रथम सम्मेलन का आयोजन स्थल यह है बेलग्रेड, ठीक है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन के प्रथम सम्मेलन का आयोजन स्थल यह है बेलग्रेड। विश्व के चारों ओर समुद्री यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति ये था फर्डिनेंड मैगलन। अंतरिक्ष में कृत्रिम उपग्रह का प्रक्षेपण करने वाला प्रथम देश यह है रूस। ओलंपिक खेलों का आयोजन करने वाला प्रथम देश यह है यूनान। प्रथम नगर जहां परमाणु बम गिराया गया यह था हिरोशिमा, यह है जापान में। सर्वाधिक पशुओं वाला देश यह है भारत। बैंक नोट जारी करने वाला प्रथम देश यह है स्वीडन। विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय यह था तक्षशिला विश्वविद्यालय, ये रहा ना, ये विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय है तक्षशिला। वह देश जहां व्यक्ति को ऐच्छिक मृत्यु का अधिकार दिया गया यह है नीदरलैंड, है ना। यूथेनेसिया बोलते हैं इसको, ये काफ़ी चर्चाओं में रहा है हमेशा ये। अब देखते हैं भारत में सर्वाधिक लंबा, बड़ा एवं ऊंचा सबसे बड़ा सड़क पुल यह है भूपेन हजारिका सेतु, ढोला सादिया पुल जो 9.15 किलोमीटर है, असम अरुणाचल में है, ये जोड़ता है दोनों को। सबसे तेज चलने वाली ट्रेन यह है वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, इसको टी एटीन का नाम दिया गया है। सबसे बड़ा राज्य राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से है राजस्थान। सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से वह कच्छ गुजरात में। सबसे बड़ा पशु मेला यह है सोनपुर बिहार में। सबसे ऊंची मीनार है कुतुब मीनार जो दिल्ली में है। सबसे मीठे पानी की झील यह है वुलर झील जम्मू कश्मीर में। सबसे बड़ा रेगिस्तान है थार का जो है राजस्थान में। सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध उत्तराखंड में, टिहरी बांध है उत्तराखंड में। सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन केटू, भारत की है गॉडविन ऑस्टिन केटू। सबसे लंबी सुरंग सुरंग है चेनानी नासरी सुरंग, यह है पाटनी टॉप सुरंग 9.2 किलोमीटर है। सबसे लंबी सुरंग रेलवे की है पीर पंजाल जम्मू कश्मीर में, यह ग्यारह दशमलव दो दो किलोमीटर लंबी।
सबसे बड़ा चिड़ियाघर है जूलॉजिकल गार्डन कोलकाता का। सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरवन डेल्टा पश्चिम बंगाल का। सीआरपीएफ देश का एकमात्र केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है जिसमें तीन महिला बटालियन है। चलिए नई नई जानकारी हम लोग देख रहे हैं, देखते ही रहेंगे। सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान है मासिनराम। पहले चेरापूंजी था, चेरापूंजी और मासिनराम आस पड़ोसी है। सबसे बड़ा गुफा मंदिर यह है कैलाश मंदिर, एलोरा में है ये, महाराष्ट्र। सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद बीजापुर। सबसे ऊंचा दरवाजा बुलंद दरवाजा। सबसे लंबी नदी गंगा नदी। भारत का है सारा डेटा। सबसे लंबी सड़क यह है ग्रैंड ट्रंक रोड। सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल वाराही नदी कर्नाटक में है ये। सबसे बड़ा लीवर पुल यह है हावड़ा ब्रिज कोलकाता में। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह मुंबई महाराष्ट्र में। डेल्टा ना बनाने वाली सबसे लंबी नदी यह है नर्मदा नदी, सबसे लंबी है, अरब सागर में जाके ये गिरती है। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग N H forty four Srinagar से कन्याकुमारी तक जाता है। यह पहले एन एच सेवन था, ठीक है ना, अब एन एच फोर्टी फोर हो, फोर्टी फोर हो गया ये। सबसे लंबा समुद्र तट यह है मरीन बीच चेन्नई का। सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली नदी यह है कोसी, बिहार का शोक। सबसे ऊंचा हवाई पत्तन लेह लद्दाख में है। सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली, ये ब्रह्मपुत्र नदी में है, असम में है। अब ये डिस्ट्रिक्ट बन गया एक। सबसे लंबा बांध यह हीराकुड बांध उड़ीसा में। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य यह है गुजरात। और दक्षिण भारत में है सबसे बड़ी तटरेखा वाला राज्य वो है आंध्र प्रदेश। सबसे बड़ी कृत्रिम झील यह गोविंद वल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश। खारे पानी की सबसे बड़ी झील यह चिल्का झील उड़ीसा में, यह लैगून झील है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी यह है गोदावरी। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी यह बैरन द्वीप अंडमान निकोबार में। सबसे ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी एक सौ बिरासी मीटर है ये। सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टैचू है ये। सर्वोच्च शौर्य सम्मान यह है परमवीर चक्र। सबसे लंबी नहर यह इंदिरा गांधी नहर राजस्थान की। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल यह सियाचिन ग्लेशियर। सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर। सबसे बड़ा गिरजाघर सेंट कैथेड्रल गोवा। सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म यह गोरखपुर का 1.3 किलोमीटर का है ये। सबसे विशाल स्टेडियम यह विवेकानंद युवा भारतीय क्रीड़ांगन साल्ट लेक कोलकाता। तो चलिए हम लोग फिर अगले क्वेश्चंस के ऊपर में चलते हैं।
विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा एवं ऊंचा। अब देखना है हमें विश्व में, विश्व में सर्वाधिक लंबा, बड़ा, छोटा एवं ऊंचा। तो सबसे बड़ा द्वीप, सबसे बड़ा द्वीप है ना वो है ग्रीनलैंड। सबसे बड़ा महाद्वीप यह है एशिया। सबसे छोटा महाद्वीप यह है ऑस्ट्रेलिया। सबसे लंबी सीमा वाला देश यह है कनाडा। सबसे छोटी सीमा साझा करने वाला देश यह है जिब्राल्टर। सबसे बड़ा महासागर यह है प्रशांत महासागर। सबसे गहरा महासागर यह है प्रशांत महासागर। सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश यह है चीन। सबसे बड़ा प्लेनेटोरियम यह है नगोया जापान में, यानी तारामंडल है सबसे बड़ा नगोया जापान में। सबसे बड़ा राजप्रसाद, सबसे बड़ा राजप्रसाद है वो इंपीरियल पैलेस चीन का। सबसे बड़ी कार्यालयीय इमारत यह पेंटागन यूएसए की, यहीं पर हमला हो गया था, एक सौ पचासी लोग मारे गए थे नाइन इलेवन में। सबसे लंबा वृक्ष यह कैलिफोर्निया का सिकोया का वृक्ष रेडवुड्स में। सर्वाधिक बुद्धिमान पशु यह चिंपांजी। सर्वाधिक सबसे बड़ा पक्षी यह ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग। सबसे ऊंचा पशु यह जिराफ। सबसे विशालकाय पशु स्तनपायी यह है ब्लू व्हेल। सबसे बड़ा महाकाव्य यह है महाभारत। सबसे लंबी नदी है नील नदी मिस्र की। बहाव की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है अमेजन दक्षिण अमेरिका की। सबसे छोटी नदी है रो नदी यूएसए की। सबसे बड़ा पार्क है North East Greenfield National Park. सबसे बड़ा चिड़ियाघर है सैन डिएगो चिड़ियाघर प्रजातियों की संख्या के कारण बहुत प्रजातियां हैं वहाँ पर। सबसे विशाल खाड़ी है हडसन की खाड़ी। सबसे लंबी सहायक नदी यह है मेडीरा अमेजन की सहायक नदी। व्यस्तम व्यापारिक नदी है राइन नदी जर्मनी की। सबसे बड़ा नगर क्षेत्रफल की दृष्टि से यह है न्यूयॉर्क मेट्रोपॉलिटन नगर। अंतःसागरीय नदी यह है क्रॉमवेल धारा। सबसे छोटा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से तो यह है वेटिकन सिटी। सर्वाधिक निर्वाचक संख्या वाला देश यह है भारत। रूस विश्व का पहला देश है जिसने जल में तैरता हुआ परमाणु संयंत्र स्थापित किया है, ठीक है ना। ये तो खतरनाक है ही, लेकिन रूस भी हमारा खतरों का खिलाड़ी ही है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व यह है ग्रीनलैंड का। सबसे बड़ा सागर यह है फिलीपींस सागर। सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में यह है रूस। सबसे ऊंचा ज्वालामुखी यह है ओजोस डेल सेलाडो। सबसे विशाल ज्वालामुखी यह है मौना लुआ हवाई द्वीप।
सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश, ठीक है ना, तो यह है मकाऊ। मकाऊ है सर्वाधिक घन जनसंख्या घनत्व वाला देश का भाग है मकाऊ, जो चीन में है। पहले ये ब्रिटिश का था, अब इसने दे दिया है मकाऊ चीन को, ठीक है ना। सबसे लंबा मुहाना यह है ओब नदी का मुहाना। सबसे ऊंचा पठार यह है तिब्बत का पठार। सबसे ऊंची पर्वत चोटी यह है माउंट एवरेस्ट। सबसे बड़ी झील यह है कैस्पियन सागर, पानी की सबसे बड़ी झील है ये। ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है लेक सुपीरियर, अमेरिका में है ये। सबसे गहरी झील है बैकाल झील, रूस। यहीं पे रूस एक रिसर्च कार्यक्रम चला रहा है, इसने भीतर में एक टेलीस्कोप डाला है। सबसे ऊंचा बांध यह जिनपिंग वन, चीन का। सबसे बड़ा बांध कंक्रीट का है ग्रांड कुली बांध, कोलंबिया नदी, अमेरिका का। सबसे बड़ा लैगून है यह है न्यू कैलाडोनिया, न्यू कैलिडोनिया यह सबसे बड़ा लैगून। लैगून आप जानते ही हैं क्या होता है। वैसे किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम होगी तो जो भी समस्या अगर कोई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताए, मैं उसका वहीं सॉल्यूशन कर दूंगा। झील के अंदर झील यह है मिनुटू झील कनाडा की। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील यह टिटिकाका झील दक्षिण अमेरिका। सबसे ऊंचा जलप्रपात झरना यह एंजल जलप्रपात वेनेजुएला का। सबसे चौड़ा जलप्रपात यह खोन जलप्रपात लाओस का। सबसे लंबी दीवार चीन की दीवार। सबसे विशाल मंदिर यह ओंकारवाट का मंदिर कंबोडिया का। सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन यह है ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल न्यूयॉर्क। सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म यह है गोरखपुर भारत। सबसे लंबा रेल मार्ग यह है बीजिंग लंदन रेल मार्ग। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशन यह है टेंगुला स्टेशन चीन। सबसे बड़ा संग्रहालय यह है ब्रिटिश संग्रहालय लंदन। सबसे बड़ा घंटाघर the Great Bell of Moscow रूस। सबसे विशाल दलदल यह है प्रीपेड दलदल साइबेरिया क्षेत्र। सबसे बड़ा रेगिस्तान यह है सहारा अफ्रीका का। सबसे ठंडा प्रदेश यह है वोस्टॉक अंटार्कटिका में। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान यह है गोबी मंगोलिया में। सबसे बड़ी मस्जिद ये है अल मस्जिद अल हराम सऊदी अरब में। चलिए तो अभी सार संग्रह को हमने पूरा ही देखा और ये सार संग्रह जो है NCERT सार संग्रह का ख़त्म हो चुका है विविध। तो पूरा विविध मैंने एक बार एक ही क्लास में ख़त्म करवा दिया। तो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और इच्छा करे तो इसको शेयर करिए। तो चलिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं, जल्द मिलेंगे और आगे के सारी बुक सब कुछ मैं ख़त्म करवा दूंगा, इतना मटेरियल दूंगा जितने में कि सिलेक्शन हो जाएगा। तो किसी की कोई भी समस्या है तो मुझे ज़रूर बताएं। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।